हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम राव और आप सभी का स्वागत है हमारे नए YouTube channel study with NITs में। मैं खुद एक एनआईटीएन हूँ और मैं एनआईटी रायपुर से बीटेक हूँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। तो सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन जिन लोगों ने हमारे Facebook, हमारे Instagram और YouTube चैनल को 1000 सब्सक्राइबर के पार पहुँचाया है। Facebook और Instagram पे फॉलोअर्स होते हैं तो 1000 फॉलोअर हम वहाँ पे भी क्रॉस कर गए हैं। लेकिन अब जो हमारा नेक्स्ट टारगेट है वो है 10,000 सब्सक्राइबर तक इसको किसी भी हालत में पहुंचाना। जितना ज़्यादा आप चैनल को शेयर करेंगे उतना ही चैनल में व्यूज़ आएंगे, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, तो मैं आपको और कंटेंट रेगुलरली प्रोवाइड करूंगा। अभी मैं बहुत इरेगुलर हूं, मुझे पता है। नेक्स्ट वीक जो है वो मेरा काफ़ी समय बच जाएगा क्योंकि मेरे स्टूडेंट्स लोग के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, ठीक है। तो उस समय मैं ये आपका पर्यावरण वाली जो सीरीज जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, पढ़ने वाले हैं, उसको मैं पूरा ख़त्म कर दूंगा। और मैंने एक पोल डाला हुआ है Telegram पे, आपको किस सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर्स चाहिए, ठीक है। तो उसमें जब पोल्स के हिसाब से कई लोग बोल रहे हैं मिडिवल इंडिया पढ़ाने के लिए, अगर आपको भी उस पोल में अपना मत रजिस्टर करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे Facebook और Instagram का लिंक दिया हुआ है, वहाँ मुझे कंपलसरी फॉलो कर लीजिए। Facebook वाले पेज को लाइक करके फॉलो कर लीजिएगा, Instagram पे भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको Telegram का लिंक मिलेगा, Telegram के लिंक पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिएगा और इसके अलावा वहाँ पे पोल पे अपना मत रजिस्टर करिए कि आपको किस सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर्स इसके बाद चाहिए, ठीक है। हम लोग हमारी हमारी जो ACF की जो सीरीज है वो तीन वीडियो लेक्चर और बचे हुए हैं। इसके बाद जो है पर्यावरण की जो सीरीज जो कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग जो भी वीडियो लेक्चर देखेंगे उसके हिसाब से अकॉर्डिंग प्लान करेंगे कि आपका मत किस प्रकार आता है, ठीक है। तो आप प्लीज़ जाके वहाँ पे कमेंट करिए जो भी आपको पसंद है, जिस सब्जेक्ट के लेक्चर चाहिए आपको, ठीक है। इसके अलावा WhatsApp वाले लिंक पे जाके अपना नाम और लोकेशन के साथ सेंड करेंगे मुझे, तो मैं आपको WhatsApp सपोर्ट ग्रुप पे जोड़ लूँगा। ऑलरेडी बहुत सारे मेंबर हैं और मैंने टेक्निकल ग्रुप भी चालू कर दिया है, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स को स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज और CSEB के भी वीडियो लेक्चर चाहिए तो वो हमारे YouTube चैनल पे आपको मिलेंगे और उसके लिए आप टेक्निकल ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। जो विद्युत आपके सिविल और आपके मैकेनिकल ब्रांच से रिलेटेड स्टूडेंट है वो आप टेक्निकल वाले ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए भी WhatsApp पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पे ऐड कर दूंगा, ठीक है। इसके अलावा जिन सज्जनों को मुझसे पढ़ना है CSEB, JE, आपके स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज, इसके अलावा आपके CGPSC prelims, mains और CGVYAPAM और ACF वगैरह के एग्जामिनेशन से रिलेटेड, वो दिए हुए स्क्रीन में जो नंबर दिख रहा है वहाँ पर आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और बहुत ही जल्द हम लोग स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज और CSEB J JE examination की टेस्ट सीरीज चालू करने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी ओपन हो चुकी है, आप रजिस्टर कर सकते हैं। उसके लिए भी आप दिए हुए नंबर पर संपर्क करें।
मात्र तीन सौ रुपये टेस्ट सीरीज है, दस टेस्ट आपको मिलेंगे, जिसमें से एक टेस्ट जो होगा वो एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। तो प्लीज़ टेस्ट सीरीज के बारे में ज़्यादा डिटेल प्राप्त करने के लिए आप ऊपर आई बटन पर जो वीडियो का लिंक दिया हुआ है वहाँ पर जाइए और उस वीडियो को देखिए और टेस्ट सीरीज कैसा ज्वाइन करना है वहाँ पर मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, ठीक है। इसके अलावा हमारी ACF एग्जामिनेशन की पर्यावरण सब्जेक्ट की लगातार वीडियो सीरीज चल रही है। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप ऊपर जाइए आई बटन पे, आपको वीडियो का लिंक मिलेगा, आप लिंक पे टैप करके पहले उन वीडियोस को देखिए, उसके बाद इस लेक्चर में आएंगे तो आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। इसके अलावा मैंने CGVYAPAM के कंप्यूटर सब्जेक्ट का 21 वीडियो का कंप्लीट पैकेज बना दिया है, आप वो पैकेज देखना चाहते हैं तो प्लीज़ ऊपर जाइए आई बटन पे, आपको वीडियो का लिंक मिलेगा, आप लिंक पर टैप करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज जो हम लोग कवर करने वाले हैं टॉपिक मानव जनसंख्या एवं पर्यावरण, एक छोटा सा मिसलेनियस टॉपिक है, ठीक है। और ये पहली क्लास हो गई, दो क्लास और इसके बाद है, और उसके बाद पर्यावरण आपका पूरा कंप्लीट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग पहले आज इसको कवर करते हैं। चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के हम लोग चालू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम लोग परिभाषा देखते हैं कि जनसंख्या होती क्या है, ठीक है। जनसंख्या होती क्या है वो तो हर किसी को पता है, लेकिन जनसंख्या पे वृद्धि या फिर परिवर्तन किसको बोलते हैं? बेसिकली जनसंख्या के आकार में किसी निश्चित क्षेत्र और किसी निश्चित समयावधि में होने वाला परिवर्तन जनसंख्या वृद्धि दर या फिर उसमें कमी को दर्शाता है, ठीक है। तो ये जनसंख्या परिवर्तन की परिभाषा हो गई। नेक्स्ट क्या हम लोग देखते हैं, कुछ मिसलेनियस आपको डेटा रखने हैं, ठीक है। अब मेरे ख्याल से अब ये डेटा पूछता है कि नहीं पूछता एग्जामिनेशन में, आज तक तो मैंने फेस नहीं किया, लेकिन फिर भी दिया था बुक में तो मैंने आपको बता देता हूँ। यहाँ पर विश्व जनसंख्या एवं दुगनी होने की दर, इसमें हम लोग ये देखेंगे कि विश्व में जनसंख्या समय के हिसाब से कितने समय में दुगनी हो रही थी। वो कुछ फैक्ट्स हैं, उसको आप रट सकते हैं, ठीक है। जनसंख्या का वो वाला पोर्शन जो कि अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है, जो अर्थव्यवस्था में हम लोग पढ़ते हैं कि जनसंख्या के विकास की स्थिति किस प्रकार है, ठीक है, घटने की बढ़ने की, ये इसके पांच स्टेजेस वाला जो कॉन्सेप्ट है वो आपके अर्थव्यवस्था में आता है, ठीक है। अर्थव्यवस्था वाला कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पर्यावरण में नहीं पढ़ेंगे, आप जब अर्थव्यवस्था वाला पढ़ेंगे तो इससे रिलेटेड और भी डेटा वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल तो हम लोग ये वाला डाटा देखते हैं जिसमें जनसंख्या, विश्व की जनसंख्या कितने दिनों में दुगुनी हो रही थी, उसका एक छोटा सा आपको एनालिसिस आंकड़ा एक ध्यान में रखना दिमाग पे, अगर क्वेश्चन आया तो आप उसके हिसाब से आंसर करिएगा। मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है एक वर्ष, यहाँ पर लिखा हुआ है जनसंख्या करोड़ में, और ये लिखा है अवधि जितने दिनों में ये दुगनी हो रही थी, ठीक है। एक अनुमान के मुताबिक विश्व की जनसंख्या फर्स्ट एडी में लगभग 25 करोड़ के आसपास थी, ठीक है, 1650 एडी में ये ये भी एक अनुमान है ना, क्योंकि उस समय जनगणना होती कहाँ थी, आदमी को पढ़ना ही नहीं आता था तो क्या जनगणना क्या करेगा, वो भी विश्व की। तो एक अनुमान के मुताबिक 1650 एडी में लगभग हमारे विश्व की जनसंख्या 50 करोड़ हो गई थी। तो देखो 25 का दुगना हो गया 50 करोड़, और इसमें टाइम अपन को लगा 1650 साल, ठीक है, 1650 साल के बाद ये विश्व की जनसंख्या दुगनी हुई थी। नेक्स्ट ऐसे ही देखेंगे 1800 एडी में, 1800 एडी में ये 100 करोड़ हो गई, मतलब 50 से दुगनी 100 करोड़, और उसमें जो टाइम लगा वो मात्र 150 साल लगा, ठीक है। चलो यहाँ तक कि ठीक है। 1930 एडी में ये 200 करोड़ हो गई। तो अब अगर आंकड़ा लगाओगे, अपना हिसाब मैथ्स लगाओगे, तो मात्र 130 साल में विश्व की जनसंख्या जो हो गई वो 200 करोड़ हो गई, मतलब 100 का दुगना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 1975 एडी में ये 400 करोड़ हो गई थी विश्व की जनसंख्या, और 200 से 400 करोड़ पहुंचने में मात्र 45 साल लगे। तो मतलब बच्चे पैदा होने की जो रेट है वो काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ी। इसके अलावा जो मृत्यु दर है वो भी काफ़ी कम हुई, क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी का आविष्कार हुआ, ठीक है। वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि ये 400 से 800 करोड़ जो है वो 2021 में जो है हमारे विश्व की जनसंख्या 800 करोड़ हो जाएगी, ठीक है। ये अनुमान है केवल। तो अगर 2021 का अगर आप आंकड़ा निकालोगे तो लगभग लगभग 25 हो गया 20, मतलब क्या कह सकते हैं 40-41 साल, ठीक है, मोटा मोटी हिसाब आप 45 साल लगभग, हाँ लगभग 45 साल के आसपास ही। तो उतनी हमारे जो जनसंख्या की फर्टिलिटी रेट इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, ठीक है। और जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ते जाएगी तो उससे क्या क्या इम्पैक्ट्स आएंगे हमारे इकोनॉमी में और हमारे जीवन में, उसके बारे में हम लोग एनालिसिस बाद में करेंगे। फिलहाल हम लोग देखते हैं कि वार्षिक वृद्धि दर कित, कितनी है। मतलब एक जो जनसंख्या जो है हमारे विश्व की, ठीक है, अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में और संपूर्ण विश्व की जनसंख्या कितने तेजी से आगे बढ़ रही है उसको बोलते हैं वार्षिक वृद्धि दर, ठीक है। संपूर्ण विश्व की जो जनसंख्या है 1.2% की रेट से ग्रो कर रही है। मतलब जो भी जनसंख्या के आंकड़े अभी वर्तमान में विश्व के हैं, ठीक है, जितने लोग हैं विश्व में, उसका 1.2% हर साल बढ़ रहा है, ठीक है। अफ्रीका में जो ये रेट है वो 2.6% है, मतलब अफ्रीका के कुल जनसंख्या का 2.6% और बढ़ जाता है एक साल के अंदर। इसी प्रकार लैटिन अमेरिका का जो है प्रतिशत वो 1.1% के हिसाब से बढ़ता है। लैटिन अमेरिका जो है हमारा साउथ अमेरिका को बोलते हैं, ठीक है, और वो जो क्षेत्र है वहाँ पे भी आपका जनसंख्या वृद्धि दर काफ़ी तेज है, लगभग 1.1% के आसपास, ठीक है। उत्तर अमेरिका में जो थोड़े पढ़े लिखे लोग हैं वहाँ पर, और यहाँ पे जो रेट है वो माइनस पॉइंट, सॉरी माइनस नहीं है, पॉइंट एट परसेंट के रेट से ग्रो कर रहा है उत्तर अमेरिका की भी जनसंख्या, ठीक है। एशिया की जनसंख्या की ग्रोथ रेट भी काफ़ी तेज है और लगभग ये एक परसेंट के आसपास है। यूरोप में सबसे कम है पॉइंट वन परसेंट, क्योंकि यूरोप के कई सारे लोग तो बच्चे पैदा ही नहीं करना चाहते, ठीक है। आप वेस्टर्न वर्ल्ड के देखेंगे तो आप ब्रिटेन वगैरह की जनसंख्या देखेंगे, कई लोगों की ग्रोथ रेट तो काफ़ी नीचे रहती है, ठीक है। तो वहाँ का एक कल्चर जो है वो थोड़ा सा अलग टाइप से कल्चर है, इस वजह से जो है वहाँ की जनसंख्या रेट जो है वो काफ़ी कम है, वृद्धि दर, ठीक है। इसके अलावा क्लाइमेट वाइमेट का भी असर जो है वहाँ पर ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पर वृद्धि दर जो है वो काफ़ी कम है, ठीक है। एक और आंकड़ा आप याद रख लीजिए, जनसंख्या के हिसाब से जो है विश्व में कौन सा देश कौन से क्रम पे है, ये आपको किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ज़रूरी नहीं कि पर्यावरण में पूछे। लेकिन ये जो जनसंख्या के आंकड़े हैं जिनमें हमने चीन, भारत, यूएसए, इंडोनेशिया और ब्राज़ील को रखा है। सबसे पहले नंबर पे है आपका चीन, ठीक है, वहाँ की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और ये बेस ईयर जो है वो 2009 है। जो ये आंकड़े आए थे वो 2009 के हिसाब से विश्व की जनसंख्या के आंकड़े हैं, ठीक है, कि इसमें कौन सा देश जो है वो कौन से क्रम पे है, 2009 के आंकड़े हैं, ठीक है। तो भारत जो है, चीन जो है वो सबसे नंबर वन में है, सेकंड है आपका भारत, ठीक है, थर्ड में है आपका यूएसए, फोर्थ में है आपका इंडोनेशिया और फिफ्थ में है आपका ब्राज़ील। ब्राज़ील क्षेत्रफल के हिसाब से भी और जनसंख्या के हिसाब से भी विश्व का पांचवा देश है। दोनों कैटेगरी में देश जो है नंबर पांचवा है, ठीक है। चीन की जनसंख्या जो है, चीन की जनसंख्या का कंट्रीब्यूशन विश्व की जनसंख्या में 19.6% है, आप इसको याद रखिएगा। मतलब विश्व की कुल जनसंख्या का 19.6% अगर निकालोगे तो वो चीन की जनसंख्या आ जाएगी। इसी प्रकार भारत की जनसंख्या का कंट्रीब्यूशन 17% है, मतलब कुल विश्व की जनसंख्या का अगर आप 17% निकालोगे तो वो भारत की जनसंख्या होती है, ठीक है। इसी प्रकार संयुक्त राज्य अमेरिका का कंट्रीब्यूशन 4.5% है और इंडोनेशिया का 3.4% है और एक और देश बच गया हमारा ब्राज़ील, ब्राज़ील का कंट्रीब्यूशन 2.9% है। तो ये मोटा-मोटा हिसाब आपको याद होना चाहिए। आप जितना ज़्यादा याद करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन मैंने पांच देश बताए हैं तो इतना तो एटलीस्ट आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये आ, कुछ आंकड़े थे और कुछ चीज़ें थी। इसके बाद हमारे तीन मिसलेनियस टॉपिक है, उनको हम लोग थोड़ी देर में कवर करते हैं। तो चलिए कुछ और टॉपिक देख लेते हैं हम लोग। पहला टॉपिक है हमारा जनसंख्या विस्फोट। अब जनसंख्या विस्फोट की स्थिति क्या होती है? इसका सीधा साधा मतलब यही है कि अल्प समयावधि में तीव्र एवं अनियंत्रित जनसंख्या में वृद्धि जो है आपकी जनसंख्या विस्फोट की स्थिति कहलाती है। ठीक है, बीसवीं शताब्दी में भारत में जो स्थिति उत्पन्न हुई है, जिससे लगातार जो है वो जनसंख्या में हमको एक उछाल देखने को मिल रहा है, वो बेसिकली जनसंख्या विस्फोट की स्थिति ही है। ठीक है, 2001 से लेकर 2011 तक के जो जनसंख्या के आंकड़े आए थे, ठीक है, उसमें देखा गया कि भारत में प्रति वर्ष 1.9 करोड़ लोग जो है सालाना जनसंख्या वृद्धि हो रही है। ठीक है, मतलब इतने लोग जो है वो एडिशनल भारत की जनसंख्या में आ रहे हैं। तो यही बोलते हैं कि भारत जो है एक हर वर्ष जो है एक ब्राज़ील पैदा करता है, तो वो एग्जैक्टली यही फिगर है कि 1.9 करोड़ जो है पॉपुलेशन वो प्रति वर्ष की दर से बढ़ रही है। ठीक है, तो ये काफ़ी चिंताजनक स्थिति है, क्योंकि इसका प्रभाव हमको अलग-अलग क्षेत्रों में देखने को मिलता है। सबसे पहले तो हमारा प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव काफ़ी ज़्यादा पड़ रहा है, क्योंकि भारत में जो है लिमिटेड नेचुरल रिसोर्सेज हैं और इन नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करने वाले लोगों की तादाद अगर बढ़ेगी तो ऑब्वियस ही बात है कि प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। ठीक है, इसके अलावा पर्यावरण को क्षति हो रही है, क्योंकि नवीन जनसंख्या के लिए अलग घर बनाने पड़ेंगे और अगर घर बनाने पड़ेंगे तो क्या हो रहा है, पेड़ों की कटाई करना पड़ेगा। जो जिन क्षेत्रों में पहले जानवर रहते थे वह वहाँ पर आदमी रहने लगेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो है पर्यावरण को क्षति पहुंचेगी। नेक्स्ट है आपका बेरोजगारी, क्योंकि हमारे पास इतनी बड़ी जनसंख्या और जनसंख्या को देने देने के लिए रोजगार के साधन उपलब्ध नहीं है। ठीक है, तो उससे बेरोजगारी भी जो है वो लगातार बढ़ेगी। नेक्स्ट है आपका भुखमरी। ठीक है, जनसंख्या को हम लोग फीड नहीं कर पा रहे उतने फ्रिक्वेंटली। ठीक है, तो अधिकांश जनसंख्या जो है भुखमरी की वजह से मर रहे हैं। ठीक है, फिफ्थ है आपका जल संकट। हमारे यहाँ पे जितने भी सतही जलों का प्रयोग जो हम लोग कर रहे थे वो तो कर रहे थे, अब नीचे का पानी भी पूरा खाली कर दिया है। कई सारे जो हमारे मेट्रो सिटी है वहाँ पर जो है अब पीने का पानी भी उपलब्ध नहीं हो पाता, वहाँ पर भी डिब्बा बंद पानी लोग प्रयोग करते हैं। तो ये बहुत ही विकट विकराल स्थिति है और इन फ्यूचर में जाके वाटर का क्राइसिस बहुत ज़्यादा होने वाला है। छठवां है अशिक्षा। ठीक है, जब लोग ज़्यादा बड़ी जनसंख्या रहेगी तो जो लोग ज़्यादा लोगों को पढ़ा नहीं पाएंगे, क्योंकि आपके इनकम तो रेस्ट्रिक्टेड है और फीस इतनी ज़्यादा है, तो अशिक्षा जो है वो बहुत बड़ा कारण है। ठीक है, इसके प्रभाव के रूप में इसको देख सकते हैं। सेवंथ है अपराध। अशिक्षा का परिणाम अपराध है। अपराध से आपका आतंकवाद आपका इसका और एक आगे का स्टेज कह सकते हैं। ठीक है, विभिन्न प्रकार की महामारी की स्थिति भी जो है जनसंख्या वृद्धि से हो रही है। ठीक है, क्योंकि ये बहुत सारे लोग जो स्लम एरिया में रहते हैं उनके पास उतने सोर्सेस नहीं है, तो गंदगी में रहने की वजह से विभिन्न प्रकार की स्वास्थ्य समस्याएं उनको फेस करनी पड़ती है। तो महामारी भी एक तरीके से उनको इम्पैक्ट कर रही है। नेक्स्ट है आपका ऊर्जा संकट, ठीक है। इतनी विशाल जनसंख्या को फीड करने के लिए जो हमारे पास ऊर्जा के लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, क्योंकि आज भी हम लोग जो हैं, हालांकि नवीनीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में हम लोग आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी भी हम लोग जो थर्मल पावर प्लांट से जो है अपना एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं और हमारे पास कोल और बाकी सारे कोल उसका उत्पादन एक लिमिटेड अमाउंट में है, तो हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं बची कि हम लोग ऊर्जा के लिए हर किसी को फीड कर सके। फिर भी सरकार जो है लगातार कोशिश कर रही है, लेकिन ऊर्जा का संकट जो है इन फ्यूचर में हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये आपके जनसंख्या विस्फोट की स्थिति थी। इसके बाद देखते हैं एक और टॉपिक है आपका परिवार कल्याण कार्यक्रम, ठीक है। भारत में आज़ादी के बाद से ही जो है विभिन्न क्षेत्रों में आपका परिवार कल्याण कार्यक्रम की शुरुआत हो गई थी, लेकिन इसकी व्यवस्थित रूप से अगर शुरुआत की बात की जाए तो 1952 से मानी जाती है, ठीक है। 1960 में एक योजना लाई गई जिसको शैक्षिक परिवार नियोजन बोलते थे, कि व्यक्ति जो है वो अपने इच्छा से जो है परिवार का नियोजन करवा सकता है। नियोजन मतलब आ, इसके बारे में हम लोग थोड़ी देर में देखते हैं। बाद में जाके इसका नाम चेंज कर दिया गया और इसको फैमिली वेलफेयर या फिर परिवार कल्याण बोला जाता था, ठीक है। अब इसका, इस स्वैच्छिक परिवार नियोजन का उद्देश्य क्या था, तो यहाँ पर आप इसका मतलब समझ सकते हो कि नियोजन हम लोग किस प्रकार से कर रहे हैं। सबसे पहले तो है आपका जन्म दर नियंत्रित करके परिवार को हम लोग कंटेन कर सकते हैं, ठीक है। इतने सारे बच्चे थे पैदा हो रहे थे और लोगों को जानकारी के अभाव में जो है वो बच्चे पैदा कर रहे थे, ठीक है। और हम लोग परिवार को नियंत्रित करने के लिए हमारे विभिन्न प्रकार के उपाय हैं, जैसे विभिन्न प्रकार के गर्भ निरोधक उपाय कर सकते हैं। काइंड ऑफ एग्जाम्पल आपको पता ही होगा, आ, बहुत सारे ऐसे गर्भ निरोधक गोलियां आजकल आ गई हैं। इसके अलावा कॉन्डम्स का प्रयोग हो गया, कॉपर टी हो गया, और भी कई सारे जो माध्यम हैं उनके माध्यम से हम लोग गर्भ निरोधक के उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा जो है नेक्स्ट, वैवाहिक उम्र, वैवाहिक उम्र तय कर दी गई आपका 18 वर्ष लड़कियों के लिए और लड़कों के लिए 21 वर्ष। और अभी तो न्यूज़ में एक बार आया था कि इस 18 वर्ष की एज लिमिट को भी लड़कियों के लिए 21 वर्ष करने का प्लान बना रही है सरकार। अब इन फ्यूचर हो सकता है ये 21 वर्ष भी हो जाए, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। हालांकि 18 वर्ष में बहुत कम लोग जो हैं वो अब आजकल शादी कर रहे हैं, लड़कियों की बात कर रहा हूँ मैं खासकर, लड़कों की बात तो अलग है, पता नहीं वो लोग कब करते हैं, ठीक है। यौन शिक्षा कार्यक्रम, ठीक है, इसी परिवार नियोजन के अंतर्गत आपका यौन शिक्षा कार्यक्रम भी चलाया गया है, जिससे लोगों को जानकारी हो सके। और विभिन्न प्रकार के स्कूलों में, आपका तो नहीं पता, मेरे बीएसपी स्कूल में ज़रूर यौन शिक्षा कार्यक्रम के लिए एक सेपरेट क्लास एडोलसेंस की चलती थी, ठीक है। तो आपको के क्लास में अगर चलती होगी तो आपको नहीं पता, लेकिन मेरे क्लास में तो चलती थी, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका विवाहितों को परामर्श देने के लिए विभिन्न प्रकार के टोल फ्री नंबर वगैरह जो है वो सरकार प्रोवाइड करती है, जहाँ पर विवाहित जो है वो परामर्श ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपका बच्चों में उचित अंतराल रखने की सलाह दी जाती है, जैसे कि मिनिमम आपका तीन ईयर्स का गैप होना चाहिए बच्चों के बीच में, ठीक है। तो उससे आपका बच्चों के स्वास्थ्य पे भी ज़्यादा बुरा असर नहीं पड़ता और आपके जो भी पेरेंट्स रहते हैं उनके भी स्वास्थ्य पे बुरा असर नहीं पड़ता, ठीक है, खास करके माँ के बारे में बोल रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा गर्भवती स्त्रियों के पोषण, टीकाकरणीय और नियमित जांच की व्यवस्था की गई है, ठीक है। आपको पता होगा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट भी कई सारी योजनाएं चला रही है, जैसे अभी शिशु सप्ताह चलाया जा रहा है, ठीक है, 25 से लेकर 30 तारीख तक, ठीक है, कहीं कहीं 31 तारीख तक शिशु सप्ताह बनाने की योजना है, ठीक है। इसमें बच्चों को जो है विटामिन ए और फॉलिक एसिड के सिरप पिलाया जा रहा है। आपने पेपर में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करो, तो वहाँ पे आपको पेपर की कटिंग वगैरह मिलते रहती है जो मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो आपको अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के लिए हम लोग टीकाकरण की बहुत सारी योजनाएं चला रही हैं, सरकार भी चला रही है, जैसे कि इंद्रधनुष योजना, ये बच्चों के टीकाकरण के लिए एक बहुत ही अच्छी योजना है सरकार की, जिसमें आपको विभिन्न प्रकार के जो बेसिक बीमारियों से बचने के लिए टीके लगवाए जाते हैं, ठीक है। तो वो आप योजना के बारे में जान सकते हैं। अब इसका असर क्या हुआ है? असर ये हुआ कि 1961 के बाद इस सारे परिवार नियोजन के कार्यक्रम से दशकीय वृद्धि में कमी हुई है। मतलब एक दशक में कितनी जनसंख्या का जो रेट है, बढ़ने का रेट, वो घटा है, ठीक है। इसके अलावा शिशु मृत्यु दर में भी कमी आई है कि हमने परिवार नियोजन के साथ साथ शिशु शिशुओं को टीका भी लगवाया। लेकिन अभी भी जो समस्या बनी हुई है वो ये है कि जनसंख्या, हालांकि दशकीय वृद्धि में कमी आई है, लेकिन जनसंख्या का स्थिरीकरण नहीं हो पाया। मतलब स्थिरीकरण मतलब जनसंख्या कंटेन नहीं हो पाई, जनसंख्या लगातार बढ़ रही है भारत की। ये बड़ी चिंता की जनक स्थिति है। इसके अलावा मृत्यु दर की अपेक्षा जन्म दर में कमी लाने में जो है हमको सफलता नहीं मिल पाई है। मतलब मृत्यु दर में हालांकि कमी हुई है, लेकिन जन्म दर जो रेट, जिस रेट से हमारी जनसंख्या ग्रो कर रही है वो रेट कम नहीं हो पाया, जिसकी वजह से जन्म दर, मृत्यु दर में कमी आई है और आपका जन्म दर बढ़ा है। उससे अल्टीमेटली रिजल्ट क्या हो रहा है कि हमारे देश की जनसंख्या लगातार ग्रो कर रही है, ठीक है। तो ये आपको कुछ चीज़ें थी, आपका परिवार कल्याण कार्यक्रम और जनसंख्या विस्फोट। एक टॉपिक बच गया है आपका मानव, सॉरी, पर्यावरण एवं मानव स्वास्थ्य, उसको हम लोग थोड़ी देर में देखते हैं।
तो चलिए एक छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, उसको हम लोग फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं, और वो टॉपिक का नाम है आपका पर्यावरण एवं मानव स्वास्थ्य। ठीक है, ठीक, हम लोग क्या स्थिति चाहते हैं पर्यावरण की, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको पता होगा कि एक स्वच्छ पर्यावरण में ही मानव जो है वो स्वस्थ रह सकता है। अगर पर्यावरण प्रदूषित होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि मानव को विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं कि पर्यावरण और मानव के स्वास्थ्य का एक घनिष्ठ कोरिलेशन है। ठीक है, और ये एक दूसरे पे काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है। ठीक है, और बेसिकली जो पर्यावरण के जो मूल तत्व हैं, ठीक है, उनसे हमारे को कोई नुकसान नहीं होता। तो हमारा जो बेसिकली टारगेट यही है कि जो पर्यावरण के मूल तत्वों की मौजूदगी के साथ साथ मानव का स्वास्थ्य भी जो है वो आ, उसी के अनुपात में सुरक्षित रह सकता है। ठीक है, मतलब अगर प्रकृति में मूल तत्व जिसका मौलिक स्वरूप जिस प्रकार का है वही स्वरूप अगर हम लोग किसी तरीके से मेंटेन करने में कामयाब हो जाते हैं तो मानव जो है वो स्वस्थ रह सकता है। ये अल्टीमेटली हमारा गोल है कि हमारे प्रकृति के मूल तत्वों को हम लोग सहेज के और संभाल के रखें। ठीक है, अब हमारी समस्याएं क्या हैं, पहले तो हम लोग देख लेते हैं कि एक एग्जाम्पल किस प्रकार का है कि जैसे कि हम लोग मान लीजिए विभिन्न प्रकार के कारखाने लगा रहे हैं। अब वो कारखाने क्या है, हमारे द्वारा किया हुआ प्रकृति पर एक बाह्य हस्तक्षेप है जिससे प्रकृति के मौलिक स्वरूप में परिवर्तन आ रहा है, और उससे क्या है अल्टीमेटली वो रिजल्ट कर रहा है कि वो हमारे पर्यावरण में विभिन्न प्रकार की प्रदूषक गैसें इंटर कर रही हैं जो कि हमारे स्वास्थ्य के साथ साथ आपके पर्यावरण पर भी निगेटिव इम्पैक्ट कर रहा है। ठीक है, तो ये अल्टीमेटली हमने खुद से ही प्रकृति के मौलिक स्वरूप को डिग्रेड किया। और समस्या क्या है, मेन जो समस्या यही है कि जो मानव है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्राकृतिक संसाधनों का दोहन कर रहा है। ठीक है, इसे विभिन्न प्रकार की स्थिति जैसे कि कभी ज़्यादा बारिश हो जाती है, कभी बारिश ही नहीं होती है, जैसे छत्तीसगढ़ में भी इस साल बारिश ही नहीं हुई है तो कई सारे ज़िले जो हैं वो सूखाग्रस्त हो गए और मांग कर रहे हैं लगातार कि जिलों को सूखाग्रस्त घोषित किया जाए। इसी प्रकार औद्योगिकरण से बहुत सारी समस्याएं जो हम लोग पढ़ चुके हैं, आपका जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ये सारी चीज़ें जो है वो किस क्या है एक्चुअली में, वो हमारी समस्या है कि हमने प्रकृति के मूल स्वरूप पे किस प्रकार से परिवर्तन किया जिससे मानव के स्वास्थ्य पे अल्टीमेटली असर पड़ रहा है। हम लोग विभिन्न प्रकार की बीमारियां भी पढ़ चुके हैं इससे रिलेटेड, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर्स पे। अब इनका अल्टीमेटली रिजल्ट क्या हो रहा है, आपका ओजोन लेयर जो है वो डिप्लेट हो रही है, आपके विभिन्न प्रकार की एसिड रेनफॉल वगैरह जो हो रहे हैं, और ये सारी चीज़ें जो मिलाकर वो ये इंडिकेट कर रही है कि अगर हम लोग प्रकृति के मूल स्वरूप को इसी तरीके से परिवर्तित करते रहे तो अल्टीमेटली जो है मानव का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। ये इस पूरे टॉपिक का मेन कंक्लूजन यही है। ठीक है, तो इसके बाद कुछ टॉपिक और बच गए हैं, जैसे कि आपका अम्लीय वर्षा, ओजोन परत का क्षरण, वन संबंधित अधिनियम, ये मिसलेनियस टॉपिक है। प्रमुख दिवस, पर्यावरण संबंधी पुरस्कार, पर्यावरण की दुर्घटनाएँ, ठीक है, ये एक नेक्स्ट क्लास में हम लोग कवर कर लेंगे। और इसके बाद हम लोग खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल, इसके बाद आपका विभिन्न प्रकार के पिरामिड, ठीक है, जो कि पर्यावरण से रिलेटेड है, उसको भी पढ़ के वो हमारा आखिरी टॉपिक होगा। तो दो क्लास आपकी बची हुई है पर्यावरण की, इसके बाद आपका पूरा ये खत्म, ठीक है। तो आप इन दोनों क्लासों का वेट करिए, मैं हो सकता है कि कल और परसों दो क्लास बना दूं आप लोग के लिए, ठीक है। और जैसे ही वीडियो आएगी तो आप देख लीजिएगा। इसके बाद मैं वो टॉपिक चालू करूंगा जो कि मैंने आपको टेलीग्राम में पूछा था, जिस पे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ वोट आएंगे वही टॉपिक पे कंटिन्यू करूंगा। तो आप अपने मनपसंद का टॉपिक जो है चुनने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज़रूर देखें और मुझे वहाँ पे फॉलो कर लें और उस पोल में आप कमेंट करिए। इसके अलावा आपको एक और काम करना है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करिए, शेयर करिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं इस तरीके के वीडियो कंटेंट CGVYAPAM, CGPSC और बाकी सारे एग्जामिनेशन से रिलेटेड आपको कंटेंट रेगुलरली प्रोवाइड करता रहूँ। तो मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है और नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें, उससे मेरे वीडियो की अपडेट आपको रेगुलरली मिलती रहेगी। तब तक ले thank you so much for watching this video, have a good day.